Hello everyone, welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है who has you on their mind and why. मतलब किसके दिमाग पर आप हर समय छाए रहते हो और क्यों, कौन आपके लिए feelings रखता है और वो आपके बारे में क्या-क्या सोचता रहता है। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. आप pile नंबर वन को इस इमेज से चूज कर सकते हो या फिर अपने zodiacsigns से चूज कर सकते हो। उसी तरीके से pile नंबर टू है, आप इस इमेज से चूज कर सकते हो या फिर अपने zodiacsigns से चूज कर सकते हो। pile नंबर वन, अगर आप इस इमेज से चूज कर रहे हो pile नंबर वन को या फिर अपना zodiacsign आपका इसमें से आता है, तो चलिए देखते हैं कौन आपके बारे में लगातार सोचता रहता है। हमारे पास six of cups, cancer, pisces, scorpio की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है seven of coins, Taurus, virgo, capricorn. Six से सेवन आ रहा है तो प्रोग्रेशन है। नेक्स्ट आ रहा है king of wands, crown chakra यहाँ पर जो है वो ज़्यादा है, तो आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है, ये पर्सन भी इंटेलिजेंट होंगे। नेक्स्ट आ रहा है queen of cups, okay, knight of cups, okay. तो यहाँ पे पूरा पूरा ये चीज़ है कि आपको कोई love ऑफर करना चाहता है, प्रपोज करना चाहता है। नेक्स्ट आ रहा है ten of pentacles, ace of swords, libra, Aquarius, Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है हैंगमैन, विजडम बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट आ रहा है मैजिशियन, Aries एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास डेविल, capricorn एनर्जी है, सैटर्न रूल्ड है। ओके, तो यहाँ पर जो है दो सिचुएशन बनती है, ठीक है। आपसे जो चीज़ रेजोनेट करे आप उसको रखना और जो चीज़ ना रेजोनेट करे उसे छोड़ देना। तो पहला तो ये है कि ये पर्सन जो भी है जो आपके बारे में लगातार सोचता है, ये आपके पास्ट से रिलेटेड है। तो अगर आपकी किसी से हिस्ट्री रही है, अब ये आपके एक्स हो सकते हैं, क्रश हो सकते हैं, सिचुएशनशिप हो सकती है, या फिर कोई क्लासमेट रहा हो जिससे आपका रिलेशनशिप बन पाता लेकिन वो नहीं बन पाया, तो ये पर्सन आपको याद करता है। या फिर ये ऐसा पर्सन है जो आपकी फैमिली से बिलोंग करता है। अब फैमिली से बिलोंग करने का मतलब ये नहीं है कि कोई भाई बहन है या ऐसा कुछ है, नहीं। अ, जैसे मान लो एक्सटेंडेड फैमिलीज होती है, जैसे फॉर एग्जांपल आपके कोई बड़े ब्रदर हैं, भाई हैं, ठीक है, और उनकी जो वाइफ है, आपकी भाभी जो है, भाभी के, अ, जो, अ, रिश्तेदार हों या कोई इमीडिएट फैमिली मेंबर हो, तो उसमें से कोई जो है वो आपको याद करता है। अब हो सकता है आप किसी से इन्वॉल्व हुए हो या फिर आपने किसी से बातचीत करी हो लंबे समय तक, तो ये पर्सन जो है वो आप जानते हो इस पर्सन को, ये मेरे कहने का मतलब है, लेकिन वो पर्सन आपको बार-बार सोचता है। नेक्स्ट आ रहा है सेवन ऑफ कॉइन्स आया है, तो सेवन ऑफ कॉइन्स ये पर्सन हमेशा आपके कॉल का, टेक्स्ट का, मैसेज का हमेशा इंतजार करते रहते हैं। हालांकि मैं कलेक्टिव में भी बता, अ, बनाऊंगी ये इस पे reading, लेकिन ये पर्सन जो है वो हमेशा आपका इंतजार करते रहते हैं कि आपसे कोई कम्युनिकेशन आएगा या आपसे कोई बातचीत हो पाए या इस तरीके की चीज़ हो पाए।
नेक्स्ट आ रहा है किंग ऑफ वॉन्ड्स है। ये पर्सन दिखने में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होंगे, सेक्सी होंगे, प्रैक्टिकल होंगे और एक्यूरेट होंगे। मतलब जो सोचा है प्रैक्टिकल रेल्म में के हिसाब से या फिर लॉजिकल माइंड के हिसाब से, वो चीज़ जो है वो यहाँ पर आ, उनके दिमाग में चलती है और वो चीज़ वो मैनिफेस्ट भी कर पाते हैं। तो यही चीज़ है कि बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन है। और ये पर्सन जो है थोड़े स्ट्रिक्ट भी होंगे, थोड़े इगोस्टिक पर्सन भी होंगे। नेगेटिव ट्रेट्स में ये है कि इगोस्टिक पर्सन है। जैसे मान लो कि आपके लिए वो फ़ोन का इंतज़ार कर रहे हैं या टेक्स्ट मैसेज आप करो, मैं नहीं करूंगा, ये वाली चीज़ है यहाँ पर, ठीक है। तो जो चीज़ आती है वो मैं आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी है। क्वीन ऑफ कप्स जो है जेंटल, केयरिंग, लविंग नेचर वाली एनर्जी है, तो ये आपके लिए फील करते हैं। लेकिन इस पर्सन के मन में आपके लिए जो इंटेंस feelings हैं वो एक इमोशनल वे में ज़्यादा है। हालांकि ऐसा नहीं है क्योंकि डेविल का कार्ड भी आया है, लेकिन यहाँ पे कप्स की एनर्जी ज़्यादा है, तो वो पर्सन आपके लिए बहुत ज़्यादा इनोसेंस वे में, प्योरिटी वे में जो है इमोशंस रखते हैं कि आपको एक अनकंडीशनल love की तरीके से देखते हैं। जैसे मैंने कहा कि अगर आपकी इस पर्सन के साथ हिस्ट्री रही है, कोई भी पर्सन हो सकता है जिस जो आपके दिमाग में भी चलता होगा, क्योंकि आपको मालूम है कि ये आपके बारे में सोचते हैं, उसी तरीके की एनर्जी है, तो इस पर्सन को भी मालूम है कि कहीं ना कहीं आप उनके लिए सिग्निफिकेंट हो। तो ये पर्सन जो है वो आपके बारे में हर समय सोचते रहते हैं और ये जो पर्सन है वो आपको प्रपोज करना चाहते हैं। नाइट ऑफ कप्स वाली एनर्जी है, कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा इन्हें डर लगता है। डर इन द सेंस ये हो सकता है कि फैमिली अगर मैटर्स करती है तो जैसे कई जगह ऐसा होता है कि भाई मतलब एक्सटेंडेड फैमिलीज में नहीं शादी होती है, कई जगह पे होता है, कई जगह पे नहीं भी होता है, कोई ज़रूरी नहीं है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं भी मानते हैं, ठीक है। जैसे पुराने ज़माने में ये होता था कि अगर गांव का कोई आ, मतलब है, पूरे गांव में अगर लड़की जो है वो किसी और गांव गई है तो वो जो है पूरे भाई मानेंगे या इस तरीके की चीज़ है, तो वो चीज़ जो है वो यहाँ पे बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इस वजह से ये पर्सन जो है थोड़े फेयरफुल रहते हैं। तो सोसाइटी का थोड़ा सा डर डर कह सकते हैं इनडायरेक्ट वे में, लेकिन ये पर्सन जो है वो आपके पास आना चाहता है क्योंकि अब जो है वो समय चेंज हो गया और काफ़ी लंबे समय से इस पर्सन के मन में feelings है आपके लिए, तो हो सकता है बचपन से ही जो है ये आपसे प्यार करते हों। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। आपको फैमिली मेंबर की तरीके से मानते हैं, आपके घर आते हैं, आपसे बातचीत करते हैं, वो भी बातचीत करते हैं, आप भी उनके घर जाते हो, तो इतना मिलना जुलना है आप लोगों का। लेकिन आपने ऐसा कभी नहीं सोचा है कि ये पर्सन आपको इस तरीके से देखते हैं या इस बारे में ऐसा सोचते हैं, लेकिन इस पर्सन को बहुत अच्छी तरीके से पता है कि वो आपके लिए किस तरीके की feelings रखते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी जो है libra एनर्जी को दिखाती है। अ, बहुत ज़्यादा मेंटल क्लैरिटी है यहाँ पर, अपने डिसीजन लेने की क्षमता है और वो डिसीजन लेना भी चाहता है, क्योंकि पहले जो है उन्होंने डिसीजन नहीं लिया, वेट करी, लेकिन अब जो है वो डिसीजन लेना चाहते हैं, क्योंकि उसके ठीक बाद जो है हैंगमैन की आई है सिचुएशन। उन्होंने अपना पर्सपेक्टिव को चेंज किया कि उन्हें पैसे पहले ऐसा लगता था कि समय के साथ सब कुछ हो जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये पर्सन जो है वो आपको अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट करना चाहता है, मैजिशियन का कार्ड आया है, और इस तरीके से मैनिफेस्ट करना चाहता है कि आपको फिजिकली, सोशली, इमोशनली हर तरीके से फुलफिल कर पाए। हालांकि यहाँ पे डेविल का कार्ड है, डेविल को थोड़ा नेगेटिव वे में देखा जाता है, लेकिन इस पर्सन के मन में आपके लिए ऑब्सेशन है, फिजिकल बॉडी के लिए ऑब्सेशन है। अगर ये पर्सन आपको कभी ना कभी इन्होंने टच किया होगा या गलती से भी टच हुआ होगा तो उनके मन में आपके लिए जो एनर्जी आ रही है वो मैं बता रही हूँ, ये चौबीसों घंटे जो है वो इस तरीके के मोड में रहना चाहते हैं, एटलीस्ट एक दिन। इस तरीके की एनर्जी है इस पर्सन के मन में, तो बहुत ज़्यादा आपके लिए सेक्सुअली अट्रैक्टेड ये पर्सन फील करते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि इनके मन में इमोशंस नहीं है, केयर नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन इस पर्सन की जो love language है वो ऐसी है कि वो जो है अगर आपके आपके साथ जो है सेक्सुअल यूनियन में आते हैं तो वो जो है अपने love को कहीं ना कहीं आ, आ, दिखा पाएंगे, ऐसी चीज़ है। और ये थोड़े को डिपेंडेंट है कि उनको अच्छा नहीं लगेगा कि अगर आप किसी और से बात भी करो, थोड़े से प्रोटेक्टिव पर्सन है। हालांकि बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन इस तरीके की नहीं है कि वो आपके लिए ही जो है परेशानी का कारण बन जाए, लेकिन थोड़े से पजेसिव या प्रोटेक्टिव होंगे ये, क्योंकि कभी-कभी आपको ऐसा लगता होगा कि वो ये कहते होंगे इससे बात नहीं करनी है या इससे जो है वो सही नहीं है, तो आपको थोड़ा अजीब लगता होगा कि क्योंकि मैंने यह पे कहा है कि आप उनको जानते हो, उनको आपको ऐसा लगता होगा कि ये क्यों रोक रहे हैं, बट वो आपके भले के लिए रोक रहे हैं, इस तरीके की चीज़ है। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पर ये कार्ड आया है और नेक्स्ट ये आया है। यहाँ पर तो पहले कार्ड में तो यूनियन ही दिख रही है तो उसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन नेक्स्ट कार्ड में जो है वो आपको एक मदर गाया की तरीके से देखते हैं, मदर अर्थ की तरीके से देखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि अगर आप एक फीमेल हैं तो आप जो है उनके चिल्ड्रन की मदर बहुत अच्छी बन पाओगे या फिर जो है उनको संभाल पाओगे। उनको मालूम है कि कुछ कमियां उनमें भी हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है उनको ऐसा लगता है कि आप ही जो है उन्हें संभाल पा सकते हो। तो ऐसी चीज़ आ रही है यहाँ पे। चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं। तो यहाँ पे पहला कार्ड जैसे मैंने पहले ही कहा था सेक्सुअल यूनियन वाली चीज आई है। Honour the place in one another where you are one eternal soul, for there you will find true bliss. तो ट्रू ब्लिस है यहाँ पर, सेक्सुअल यूनियन जो है वो ये पर्सन चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है look inside yourself, examine what is causing you to feel this way. तो यहाँ पर जो है वो ये चाहते हैं कि आप अपने आप से पूछो कि आप एक्चुअली में क्या चाहते हो, उनके लिए feelings रखते हो नहीं रखते हो, क्योंकि ये ऐसा पर्सन नहीं है कि वो आपको फोर्स करे, आपका इंतजार करने को वो तैयार है, लेकिन उसके मन में क्लैरिटी है कि वो आपको किस तरीके से देखते हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ इनकी तरफ से love messages.
स्पीड इट अप, तो वो चाहते हैं कि आप जो है जल्दी अपना डिसीजन लो। नेक्स्ट आ रहा है इंजॉय romance, तो वो romance आपके साथ एंजॉय करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है चूज love. नेक्स्ट देख लेते हैं फोकस ऑन love, तो love पे फोकस करो। बहुत ज़्यादा romanticfeelings है इस पर्सन के मन में आपके लिए। Get to know each other, तो वो आपके बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं और सब कुछ समझना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर I want to ask you out for coffee और ड्रिंक, तो वो जो है आपको कॉफ़ी पे लेकर जाना चाहते हैं, बातचीत जो है वो शुरुआत करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है I will find my way back to you I promise, तो उन-, वो आपको प्रॉमिस कर रहे हैं कि वो आपके पास ज़रूर आएँगे। नेक्स्ट आ रहा है love endures, love does not give up और lose faith, love is hopeful, तो वो जो है उम्मीद रख रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है embrace your emotions, demonstrate love, तो वो जो है एक्सप्रेस करना चाहते हैं। ट्रस्ट, तो वो चाहते हैं कि आप उन पर ट्रस्ट कर पाओ और इस तरीके का बिहेवियर भी वो जो है करना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा है love is composed of a single soul inhabiting two bodies, तो उनके मन में जो है इंटेंस डीपर feelings है आपके लिए। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो है एक टी एंड केटल आया है, तो कॉफ़ी या ड्रिंक पे जा, जाते होगे आप लोग या जाना चाहोगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक डायनासोर आया है, तो पास्ट लाइफ को दिखाता है, पास्ट ये पर्सन हो सकते हैं या फिर जो है आपके साथ जो है, अ, इनका इनकारनेशन में पास्ट लाइफ में रहे हों। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एरीज एनर्जी आई है, तो स्ट्रॉन्ग हेडेड है ये person, Aries sorry Aries energy आई है तो सन मून और राइजिंग यहाँ पर हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक फॉक आई है, तो खाने पीने का शौक बहुत ज़्यादा है और हो सकता है कि किसी इक्विपमेंट या जो वो गार्डनिंग के टूल्स नहीं होते हैं उन सी चीज़ों का एक ये ऑक्यूपेशन करते हो या बिजनेस करते हो। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट सेगमेंट। आपका कोई क्वेश्चन हो इस reading से रिलेटेड या रैंडम क्वेश्चन हो तो उसके आंसर्स मैं निकाल रही हूँ, आप अपना क्वेश्चन सोच लीजिए। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। चलिए देखते हैं। आंसर आ रहा है टुडे विद इन थ्री मंथ्स, सबके लिए अलग-अलग तरीके से रेजोनेट करेगा जो क्वेश्चन आपने पूछा है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे वन ईयर, सब टाइमिंग आ रही है। और नेक्स्ट आ रहा है यू आर रेडी, तो आप रेडी हो, आपको जो करना है या आप जो करना चाहते हो उसमें हेजिटेट मत करो। तो pile नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.
नंबर टू, अगर आपने इस इमेज को चूज़ किया है या फिर आपका जोडियक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं कौन आपके बारे में लगातार सोचता रहता है और क्यों। आ रहा है स्टार का कार्ड है, Aquarius एनर्जी है, सन मून और राइजिंग हो सकती है, नॉर्थ नोड भी हो सकती है। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास नाइट ऑफ कॉइन्स, तो स्लो मूविंग कार्ड है यहाँ पर, ये पर्सन थोड़ा सा स्लो मूव करते होंगे। नेक्स्ट आ रहा है सन, leo एनर्जी है, सन मून और राइजिंग leo एनर्जी हो सकती है, कॉन्फिडेंट पर्सन है। Ace of swords, Libra Aquarius Gemini energy है। और नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कॉइन्स, तो स्टेबिलिटी है यहाँ पर, सिक्योरिटी है। नेक्स्ट देख लेते हैं थ्री ऑफ कॉइन्स, कोलैबोरेशन है, गेट टुगेदर वर्क है। एस ऑफ वॉन्ड्स, फिर से वही एनर्जी आई है, न्यू बिगनिंग चाहता है ये पर्सन। नेक्स्ट आ रहा है six of pentacles, Taurus Virgo Capricorn. Next आ रहा है हाई प्रीस्टेस, मिस्टीरियस एनर्जी है और pisces एनर्जी है। और नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स। तो यहाँ पर तीन एस हैं, तीन एस का मतलब यहाँ पर है three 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 triple three जाके देखना, ठीक है, या ट्रिपल वन जाके देखना एंजल नंबर, तो उसमें जो है आपके लिए कोई ना कोई मैसेज होगा, अब जाके ज़रूर देखना और अगर देखा हो तो कमेंट में ज़रूर लिखना। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर न्यू बिगनिंग ये पर्सन चाहता है। अगर आप ऑलरेडी इन पर्सन से इन्वॉल्व हो, इसके साथ रिलेशनशिप में हो, ठीक है, तो वो कमिटमेंट की तरफ जाना चाहते हैं। अगर आप जो है किसी से बातचीत कर रहे हो और वो चीज़ जो है वो टर्न हो रही है एक अच्छे रिलेशनशिप में, इस तरीके की एनर्जी है। तो पहला कार्ड ही कह रहा है स्टार की एनर्जी आई है, Aquarius एनर्जी आई है, होपफुलनेस है, ऑप्टिमिज्म है, आपको एक यूनिक स्टार की तरीके से देखते हैं ये पर्सन, आप इनके लिए स्पेशल हो, आपके लिए वो स्पेशल फील करवाना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तो इस तरीके की एनर्जी ये पर्सन जो है वो आपको बार बार सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है नाइट ऑफ कॉइन्स, तो ये पर्सन ने हो सकता है अभी तक रिवील ना किया हो, लेकिन हिंट्स में जो है वो अपनी feelings को अब तक रिवील कर चुके हों। बहुत धीरे धीरे ये जो है स्टेप्स आगे बढ़ा रहे हैं, तो बहुत जल्दबाजी में ये पर्सन नहीं है, समय के साथ जो है ये आगे बढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है सन का कार्ड आया है, leo एनर्जी है। आप इनकी लाइफ में एक सन की तरीके से हो कि सन जो है वो न्यू हर तरीके से आता है, रोज रोज एक नया सवेरा लेके आता है, नई नई जो है वो ग्रोथ या होपफुलनेस को लेकर आता है, तो उसी तरीके से आपको ये पर्सन देखते हैं। दूसरी चीज़ है कि ये बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट पर्सन होंगे, लेकिन आपके सामने उतने कॉन्फिडेंट नहीं रहते होंगे, थोड़े से नर्वस होते होंगे या वो दिखाना नहीं चाहते हैं, ऐसी चीज़ है, क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि कुछ समय और मिल जाए तो मैं अच्छे से जान पाऊँ, तो ये आपके बारे में हर तरीके से जानना समझना चाहते हैं।
नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी है। बहुत ज़्यादा इस पर्सन को ग्राउंडेडनेस है, हम्बल पर्सन है, डाउन टू अर्थ पर्सन है। तो हवा में उड़ती हुई बातें नहीं करते हैं, डाउन टू अर्थ पर्सन है और मालूम है क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं लाइफ की और लाइफ को किस तरीके से जीना चाहिए। नेक्स्ट आ रहा है क्वीन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी आई है। क्वीन ऑफ कॉइन्स की एनर्जी इस चीज़ को दिखाती है कि आपके साथ एक स्टेबिलिटी को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। अपनी लाइफ में जो स्टेबिलिटी है या कह सकते हैं सिक्योरेंस है, उसको बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से आ, कह सकते हैं कि लाइफ में लेकर आना चाहते हैं। वो समझते हैं कि आपके साथ जो है वो हमेशा स्टेबल रहेंगे। आपकी जो एनर्जी है या जो आपका नेचर है वो एक बिजनेस वुमेन की तरीके से भी है और एक जो है होम ओरिएंटेड या हाउस वाइफ की तरीके से भी है। तो दोनों ही चीज़ों का एक अच्छा बैलेंस है आप में, इस वजह से भी जो है वो आपको हमेशा सोचते रहते होंगे। अगर आप एक मेल है फीमेल के लिए देख रहे हैं तो आप कहेंगे कि मैम ने जो है वो मेरे बारे में नहीं कहा, तो आपको भी एक हस्बैंड के मटेरियल की तरीके से देखा जाता है। जिस तरीके से हस्बैंड की या फादर की जो जिम्मेदारी होती है कि प्रोवाइड करना, प्रोटेक्ट करना, लोगों को खुश रखना, अपनी फैमिली को, और उनकी जो ज़रूरतें हैं, चाहे वो फाइनेंशियल ज़रूरत है, चाहे वो फिजिकल ज़रूरत हो, चाहे वो इमोशनल ज़रूरत हो, वो आप सब कुछ फुलफिल कर पाओगे। तो इस तरीके के एनर्जीज हैं आपकी और आपको लोग ऐसे देखते हैं और ये पर्सन इसलिए आपको बार बार सोचते रहते हैं या रहती हैं। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। ये आपके वर्किंग प्लेस पे हो सकते हैं अगर आप काम काज कर रहे हो, कहीं पे बिजनेस पे जाते हो या फिर बिजनेस करते हो या जिम जाते हो, कोचिंग इंस्टीट्यूट जाते हो, कहीं पे भी जाते हो रोज़, तो वहाँ पर जो है ये पर्सन आपके आसपास होंगे या एनवायरनमेंट में होंगे या इनसे आपकी बातचीत होती होगी। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स है। हालांकि ये न्यू बिगनिंग को दिखा रहा है और एक्शन ओरिएंटेशन को दिखा रहा है, तो वो पर्सन जो है वो आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं। अब अब आपको प्रपोजल देना चाहते हैं या फिर जो है अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो तो वो जो है marriage में कन्वर्ट करना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी है। दूसरी चीज़ ये है कि जैसे एस ऑफ वॉन्ड्स है, फैलिक एनर्जी है, जैसे कि मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो है वो एक तरीके का मैजिक वॉन्ड की तरीके से डिसेंट वे में बोला जाएगा, तो वही चीज़ जो है ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं और हो सकता है कि ये थोड़ा सा आ, जो है फिजिकल feelings भी रखते हों। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है गिव और टेक वाली जो सिचुएशन है वो इक्वल है, बैलेंस्ड है। यहाँ पे मैं बैलेंस देख पा रही हूँ, एक तराजू देख पा रही हूँ, तो दोनों चीज़ें जो है बैलेंस है, इमोशंस भी बैलेंस है, प्रैक्टिकल लाइफ भी बैलेंस है। तो उन दोनों चीज़ों का एक बैलेंस जो है वो इस आ, ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं और लेकर आना चाहते हैं, क्योंकि सन का मतलब ये है कि एक टोटल आउटकम, फुल जो है पॉजिटिव आउटकम मिले। लाइफ का एक पॉजिटिव आउटकम क्या है कि हमारा इमोशनल feelings या इमोशनल फुलफिलमेंट भी हो, फिजिकली भी हम सेटिस्फाइड हो और फाइनेंशियली भी हम सेटिस्फाइड हो, हेल्थ में भी अच्छे हों, स्पिरिचुअल हमारी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहे। तो जब ये सब कुछ हो जाएगा वो चीज़ जो है आप अपनी ज़िंदगी में एक खुशी या कह सकते हो ट्रू हैप्पीनेस को अपनी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट कर पाओगे। तो वही चीज़ यहाँ पर आ रही है। नेक्स्ट आ रहा है हाई प्रीस्टेस का कार्ड आया है। हाई प्रीस्टेस जो है वो इस चीज़ को दिखाता है कि इस पर्सन ने अभी तक हो सकता है पूरी तरीके से अपने आप को रिवील आपके सामने ना किया हो, आपको अंदेशा है कि ये पर्सन आपके बारे में ऐसा सोचते हैं अगर आप इनके साथ रिलेशनशिप में नहीं हो। अगर आप रिलेशनशिप में हो तब तो आपको पता ही है। तो ये पर्सन जो है स्पिरिचुअल विजडम वाले पर्सन है, थोड़ी सी मिस्टीरियस एनर्जी होगी क्योंकि सोसाइटी के जो पॉजिटिव और नेगेटिव्स हैं, जो इवल्स हैं सोसाइटी के, जो सोसाइटी में नेगेटिव चीज़ें हैं और लगभग सभी लोगों को कहीं ना कहीं एनकाउंटर करना पड़ता है, तो उससे आपको दूर रखना चाहते हैं, तो आपके लिए प्रोटेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं सोचते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। एस ऑफ कप्स की एनर्जी इस तरीके की है कि इमोशंस जो है वो ओवरवेलमिंग है। इस पर्सन के मन में आपके लिए डीपर feelings है और इस लेवल की feelings है कि आ, आपको प्रोटेक्ट करने के चक्कर में वो अपने को आपको भी सेक्रीफाइस कर सकते हैं। तो इस तरीके की एनर्जी है, ये पर्सन आपके बारे में लगातार सोचते रहते हैं। चलिए देखते हैं love कार्ड क्या कहते हैं। तो पहला कार्ड ये आया है और नेक्स्ट कार्ड ये आया है। यहाँ पर दोनों में ही मैं इंटेंस इमोशंस देख पा रही हूँ और दोनों ही जो है मेल, ज़रूरी नहीं है, हालांकि ये एक एनर्जी है, लेकिन यहाँ पर जो है मेल बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है आपके लिए। तो यहाँ पर पहला मैसेज आया है, look deep within your heart and you will feel my love, my love for you is as deep as ocean. तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा डीपर feelings हैं जिसे वो एक्सप्रेस भी नहीं कर सकते। और नेक्स्ट आ रहा है friendship, nurture the bonds of friendship within your relationship and your love life will dramatically improve. तो यहाँ पे जो फ्रेंडशिप है वो इस तरीके की है कि जो बॉन्डिंग है फ्रेंडशिप की वो बहुत ज़्यादा मजबूत है। तो हो सकता है ये आपके बेस्ट फ्रेंड हो या फिर जो है आप इन्हें बहुत अच्छा अपना फ्रेंड मानते हो। तो चलिए देखते हैं उनकी तरफ से कुछ love मैसेजेस, वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। फिजिकल टच इज इम्पॉर्टेंट, तो उनके लिए फिजिकल टच इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आ रहा है I need your time and commitment, give another chance. तो वो अपने लिए चांस लेना चाहते हैं, आपसे ले आ, मतलब मांगना चाहते हैं कि आप उन्हें चांस दो। नेक्स्ट आ रहा है one love one heart, let's get together and feel all right, spend some quality time together. तो वो जो है आपके साथ क्वालिटी टाइम को जो है वो बिताना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है एक्सप्रेस love थ्रू गिफ्ट्स, तो वो जो है love को एक्सप्रेस करना चाहते हैं गिफ्ट्स के थ्रू। नेक्स्ट आ रहा है love the way you are, accept कर लिया है आपको हर तरीके से। अगर आपको कोई इनसिक्योरिटी भी है कि मैं अच्छा नहीं दिखता हूँ या दिखती हूँ या मेरे में कोई ये कमी है वो कमी है, तो आपको एज इट इज़ एक्सेप्ट किया है इस पर्सन ने। नेक्स्ट देख लेते हैं आपके लिए क्या आ रहा है।
When you trip over love, it is easy to get up, but when you fall in love, it's impossible to stand again. Next आ रहा है no one ever made a difference by being like everyone else. तो उनको ऐसा लगता है कि किसी और ने उनकी ज़िंदगी में कोई डिफरेंस नहीं क्रिएट किया है, लेकिन आपने जो है वो डिफरेंस क्रिएट किया है। नेक्स्ट आ रहा है कंसेंट, वो आपकी कंसेंट लेना चाहते हैं तभी जो है आगे बढ़ना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है माय बिलवड, तो वो आपको अपना बिलवड मानते हैं। नेक्स्ट आ रहा है अनएक्सपेक्टेड लव, तो उन्होंने सोचा नहीं था कि आपके साथ जो है वो इस तरीके से फील करेंगे या ऐसा कुछ हो जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है marriage, वो आपसे marriage करना चाहते हैं। और नेक्स्ट आ रहा है if I had a flower for every time thought of you I could walk through my garden forever. तो आपको एक फूल की तरीके से देखते हैं और उस गार्डन में जहाँ पर आप हो वहाँ पर वो हमेशा रहना चाहेंगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। तो यहाँ पर जो है एक स्नेक आया है, तो पुरानी चीज़ों को रिलीज करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक फिश आई है, प्रोस्पेरिटी आई है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर एक चॉपर आया है, तो पुरानी चीज़ों को जो है कट ऑफ करना है। अगर आपके मन में लिमिटिंग बिलीफ्स हैं या किसी ने आपके साथ कुछ गलत किया है, धोखा दिया है, उनको उनका कर्मा मिलेगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने आप को परेशान नहीं करना है। आपके लिए जो सही है वो आपकी ज़िंदगी में आएगा और आप जो है उसको मैनिफेस्ट कर पाओगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फिश आई है, प्रोस्पेरिटी है, यहाँ पर विजडम है, लक है, वेल्थ है। नेक्स्ट आई चॉपर आया, तो वही चीज़ है बार बार कि जो टॉक्सिक चीज़ें हैं, जो चीज़ आपको सर्व नहीं करती है या जो चीज़ सही नहीं है आपके लिए, आपको मालूम है कि सही नहीं है फिर भी आप उसके बारे में सोचते हो, तो उसको कट ऑफ ही करो। नेक्स्ट आ रहा है स्क्रू ड्राइवर आया, तो आप सब चीज़ों को फिक्स कर सकते हो, कुछ समय लेना है तो आप ले सकते हो। तो चलिए देखते हैं कुछ नेक्स्ट सेगमेंट। अगर आपका क्वेश्चन इस reading से रिलेटेड है या कोई रैंडम क्वेश्चन है तो आप अपना क्वेश्चन सोच लीजिए। उम्मीद है आपने अपना क्वेश्चन सोच लिया होगा। उसके लिए मैं अब कुछ आंसर्स निकाल रही हूँ, सबके लिए अलग-अलग तरीके से रेजोनेट करेगा, तो आपको इंटरप्रेट भी खुद ही करना है अपना आंसर, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है स्पेशल date, तो ये एक आंसर आया है, किसी के लिए स्पेसिफिक हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है ask for help from others, तो लोगों से आप हेल्प ले सकते हो। फ्यू डेज, अगर किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, कोई इंसान से बातचीत करने का इंतज़ार कर रहे हो, तो वो चीज़ का आंसर जो है वो आ रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं कोई और आंसर। अपॉर्चुनिटी इज कमिंग, तो जो अपॉर्चुनिटी है वो आ रही है, जब भी आएगी वो आपको खुद ही पता चल जाएगी। तो pile नंबर टू, ये थी आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.